इस तो हम लोग देख रहे हैं PT365 economics की, जिसमें हम लोग ने पहले फर्स्ट टॉपिक देखा था जीडीपी और जीवीए। अब सेकंड टॉपिक देखेंगे मानव विकास रिपोर्ट, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। तो ये जो है pt365, तो इसमें एक साल का करंट अफेयर है पिछला, और आपके जितने भी आगे के एग्जाम्स आ रहे हैं प्रीलिम्स की, उन सब में इम्पोर्ट काम आएगा। और ये जो आगे रिपोर्ट देख रहे हैं मानव विकास रिपोर्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। तो देखते हैं इसको निकालता कौन है। तो देखिए UNDP, United Nation Development Programme जो है वो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट निकालता है। याद कैसे रखेंगे, इसमें देखिए एक वर्ड सिमिलर है डेवलपमेंट और रिपोर्ट में डेवलपमेंट और यूएनडीपी में भी डेवलपमेंट, तो उससे याद रखिए। तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को निकालता है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो हाल ही में यूएनडीपी ने 2021-22 के लिए मानव विकास रिपोर्ट जारी की है। तो यूएनडीपी ने निकाली है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। रिपोर्ट में इस संस्करण का शीर्षक थीम है अनिश्चित समय, अस्थिर जीवन, परिवर्तनशील विश्व में हमारे भविष्य को आकार देना। तो देखिए अनिश्चित समय है, अस्थिर जीवन है, परिवर्तनशील विश्व में हमारे भविष्य को हमें आकार देना है। मतलब जो चेंज हो रहा है वर्ल्ड, उसमें क्या है, हमें हमारे भविष्य को आकार देना है बदलते समय में। तो इसकी अगर आपको इंग्लिश में थीम देखनी है तो है uncertain times, unsettled lives, shaping our future in a world in transformation. ठीक है, तो अन्य संबंधित तथ्य देखते हैं। मानव विकास लोगों की स्वतंत्रता और अवसर को बढ़ाने और उनके कल्याण को बढ़ावा देने की प्रक्रिया है। देखिए डेवलपमेंट ज़रूरी है क्योंकि क्या करता है ये लोगों की स्वतंत्रता और अवसर को बढ़ाता है। जब लोगों का विकास होता है, ठीक है, तभी होगा जब उनकी स्वतंत्रता बढ़ेगी, उन्हें और अवसर मिलेंगे, ठीक है, उनके कल्याण को बढ़ावा मिलेगा। इसे पहली बार 1990 में प्रकाशित किया गया। तो सबसे पहले ये रिपोर्ट आई थी 1990 में। यह मानव विकास के तीन प्रमुख आयामों में उपलब्धियों का मापन करती है। अब इसमें मतलब क्या नापते हैं, इस रिपोर्ट में क्या देखते हैं, तो तीन आयाम देखते हैं जो आपको याद रखना है। पहला, लंबा और स्वस्थ जीवन, ठीक है, सबसे बड़ी बात कि इनका लंबा और स्वस्थ जीवन है, मतलब जीवन प्रत्याशा, ठीक है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, है ना। दूसरा है शिक्षा तक पहुंच, कितनी शिक्षा तक पहुंच है, स्कूली शिक्षा के अपेक्षित और औसत वर्ष देखते हैं, कितने स्कूली शिक्षा के अपेक्षित और औसत वर्ष हैं। तीसरा, गुणवत्तापूर्ण जीवन स्तर, ठीक है, यानी प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, ग्रॉस नेशनल इनकम जीएनआई, इसमें देखते हैं, ठीक है। इसको अच्छे से पढ़िए तीनों चीज़ें, क्योंकि क्या होगा कि शब्दों का ही खेल रहता है। मान लीजिए वहाँ पे जीडीपी आ गया तो आपको लगेगा हाँ सकल करके कुछ पढ़ा तो था, लेकिन फिर आपको ध्यान नहीं रहेगा कि सकल राष्ट्रीय आय था, है ना। तो ये इसको ध्यान रखिए, जीवन प्रत्याशा, स्कूली शिक्षा के अपेक्षित और औसत वर्ष, प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय, ये तीन चीज़ें हैं। शिक्षा, लंबा जीवन, गुणवत्तापूर्ण जीवन स्तर, ये तीन चीज़ों से इसको नापते हैं।
रिपोर्ट के मुख्य बिंदु पर एक नज़र देखेंगे। वैश्विक एचडीआई में गिरावट, पहली बार सूचकांक में लगातार दो वर्ष 2020 और 21 में गिरावट आई है। इसमें अभी गिरावट आई है। ये गिरावट पिछले पाँच वर्षों की प्रगति के विपरीत है। तो पाँच वर्षों में जो प्रगति की गई उसके ये विपरीत हुई है, ठीक है। अब इसमें गिरावट आई है लगातार दो वर्षों में, ठीक है। अब ऐसे पूछा जा सकता है कि क्या इस रिपोर्ट में अभी मतलब बढ़ोतरी हुई है लगातार पाँच साल या लगातार पाँच साल गिरावट आई है, तो ये ध्यान रखिए कि लगातार दो वर्ष इसमें गिरावट आई है, जो पिछले पाँच वर्षों की प्रगति के विपरीत है। भारत ने जो 191 देश हैं उनमें से 132 स्थान पर है, ठीक है, 132वें स्थान पर भारत है, ठीक है, बहुत पीछे है, ध्यान रखिए 132 इसका स्थान है, ये नंबर अच्छे से याद रखिए 191 देशों में, ठीक है। भारत के कुछ पड़ोसी देशों ने इससे बेहतर प्रदर्शन किया, मतलब भारत के कुछ पड़ोसी देश है वो उसने भारत से बेहतर प्रदर्शन किया, जैसे श्रीलंका 73 स्थान है, चाइना 79, बांग्लादेश 129, भूटान 127, जिन्होंने क्या है फिर भी भारत से अच्छा स्थान हासिल किया है। भारत वैश्विक स्तर की तुलना में पुरुष और महिलाओं के बीच मानव विकास अंतराल को तेज़ी से कम कर रहा है, लेकिन भारत क्या है जो पुरुष और महिलाओं के बीच मानव विकास अंतराल है उसको तेज़ी से कम कर रहा है। अब क्या कारण रहे हैं कि ये जो एचडीआई है उसके में गिरावट का कारण क्या है? वैश्विक कोविड नाइन्टीन महामारी, यू रूस का यूक्रेन पर आक्रमण, ठीक है, जो कोविड नाइन्टीन महामारी है, ठीक है, रूस का यूक्रेन पर आक्रमण और जलवायु संकट के संयुक्त प्रभाव ने मानव विकास स्कोर को कम कर दिया है, ठीक है। तो कोविड नाइन्टीन के कारण सबसे पहला तो आप खुद गैस कर सकते हैं। अभी जो ये एक तो सबके पीछे कारण हो सकता है, यू रूस का यूक्रेन पर आक्रमण, इसके पीछे कितनी महंगाई वगैरह हो गई, जलवायु संकट के संयुक्त प्रभाव ने मानव विकास स्कोर को कम कर दिया, ये कारण रहे हैं। वैश्विक स्तर पर जीवन प्रत्याशा, ठीक है, 2019 के 72.8 वर्ष से 2021 में घटकर 71.4 वर्ष हो गई है। तो जीवन प्रत्याशा जो है घटी है, ठीक है, 72.8 से 71.4 हो गई है, आ, ये ध्यान रखिए। घरेलू भारत का मानव विकास मान 2021-22 में कम होकर 0.633 हो गया है, ठीक है, जबकि वर्ष 2020 में ये 0.645 था, तो 0.645 से 0.633 हो गया है। इससे भारत मध्यम मानव विकास की श्रेणी में आ गया है, तो भारत अब मध्यम मानव विकास की श्रेणी में आ गया है। जीवन प्रत्याशा का 69.7 वर्ष से घटकर 67.2 वर्ष होना, ठीक है, भा, मतलब भारत में क्या हुआ है, भारत में स्कूली शिक्षा के लिए अपेक्षित वर्ष 11.9 है और स्कूली शिक्षा हेतु बिताए गए औसत वर्ष 6.7 है। कुछ डाटा है ये जो आपके मेंस के लिए काम है, और कुछ जो है जैसे कि स्कोर वगैरह ध्यान रखिए पूछ सकते हैं ना।
वर्ष 2019 और 2021-22 के दौरान क्रय शक्ति क्षमता पीपीपी के मामले में विकासशील देशों में दो प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इसी अवधि की तुलना अवधि में तुलनात्मक रूप से भारत में प्रति व्यक्ति आय में पाँच प्रतिशत की कमी आई है। ठीक, तो पहले ये देख लेते हैं एचडीआई के तहत सूचकांक। ठीक है, रिपोर्ट के तहत सूचकांक असमानता समायोजित एचडीआई। ठीक है, एक होता है असमानता समायोजित एचडीआई। ठीक है, इसमें जो असमानता है वो देखते हैं। ये मानव विकास के तीन बुनियादी आयामों यथा जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय में औसत उपलब्धि को मापता है। जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स, ये सूचकांक महिलाओं और पुरुषों के लिए एचडीआई मान की गणना करता है। ठीक है, जो जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स है वो क्या है, महिला और पुरुषों के लिए एचडीआई मान की गणना करता है। जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स, ये सूचकांक अगले के तीन आयाम आयामों पर आयामों का उपयोग कर लैंगिक असमानता की माप करता है। ये प्रजनन स्वास्थ्य, सशक्तिकरण और श्रम बाजार। ठीक है, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक, ये विकासशील देशों के लोगों के समक्ष आने वाली विभिन्न समस्याओं, वंचन, डेप्रिवेशंस पर ध्यान केंद्रित करता है। इसमें स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर शामिल है। अब थोड़ा हम यूएनडीपी के बारे में जानेंगे, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के बारे में। ठीक है, इसका मुख्यालय आप देख सकते हैं न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर। उत्पत्ति, इसे तकनीकी सहायता पर संयुक्त राष्ट्र के विस्तारित कार्यक्रम 1949 में गठित किया गया और संयुक्त राष्ट्र विशेष कोष 1958 में स्थापित के विलय से 1965 में इसे स्थापित किया गया। सौंपे गए कार्य, यूएनडीपी को सौंपे गए कार्यों में गरीबी समाप्त करना, ठीक है, इसका काम है गरीबी समाप्त करना, विकास कार्यक्रम से आप वैसे ही समझ सकते हैं, और लोकतांत्रिक शासन प्रणाली, विधि का शासन और समावेशी संस्थान स्थापित करना शामिल है। भारत इसका सदस्य है। कार्य क्षेत्र में शामिल देश हैं। ये संगठन 170 देशों में काम करता है। अन्य महत्वपूर्ण जानकारी, अंतर्राष्ट्रीय विकास पर केंद्रित संयुक्त राष्ट्र की प्रमुख एजेंसी है। ये बदलाव का समर्थन करता है और लोगों का जीवन बेहतर बनाने में मदद करने के लिए देशों को ज्ञान, अनुभव और संसाधन प्रदान करता है। ठीक है, ये तीन मुख्य क्षेत्रों पर केंद्रित है: सतत विकास, लोकतांत्रिक शासन और शांति स्थापना। ठीक है, सतत विकास, लोकतांत्रिक शासन और शांति स्थापना एवं जलवायु और आपदा लचीलापन। मानव विकास रिपोर्ट HDR UNDP द्वारा स्वतंत्र रूप से जारी की जाने वाली एक प्रमुख वार्षिक रिपोर्ट है। तो ये यूएनडीपी जारी करता है। सेकेंड टॉपिक है गरीबी उन्मूलन, ठीक है, पॉवर्टी एलिवेशन, निर्धनता संबंधी अनुमान, पॉवर्टी एस्टिमेट। ठीक है, न्यूज़ में क्यों है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है आईएमएफ और विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक से जुड़े लेखकों ने भारत में निर्धनता और असमानता के दो अलग अलग अनुमान प्रकाशित किए हैं। तो आईएमएफ और जो वर्ल्ड बैंक है उससे जुड़े जो लेखक है उन्होंने क्या है, भारत में निर्धनता और असमानता से असमानता के दो अलग अलग अनुमान प्रकाशित किए हैं।
अदर फैक्ट देखते हैं। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद जो है, ठीक है, ने भी भारत में असमानता की स्थिति state of inequality in India शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। तो भारत जो प्रधानमंत्री है उनकी आर्थिक सलाहकार परिषद है, उसने भी भारत में असमानता की स्थिति शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। निर्धनता और निर्धनता मापने की अलग अलग विधियों के बारे में देखते हैं। निर्धनता को मोटे तौर पर किसी व्यक्ति या समुदाय की ऐसी स्थिति या दशा के रूप में परिभाषित परिभाषित किया जाता है जब उसके पास एक उचित जीवन स्तर के लिए धन की कमी, संसाधनों तक पहुंच नहीं होती है। तो निर्धनता को देखिए कैसे देखते हैं। देखिए हर चीज़ आपको पता है क्या होता है गरीबी, है ना, लेकिन हर चीज़ की एक डेफिनेशन होती है, मतलब कि आप उसे कैसे डिफाइन करेंगे। तो एक व्यक्ति या समुदाय की ऐसी स्थिति या दशा जब उसके पास मतलब एक उचित जीवन स्तर के बनाए रखने के लिए, है ना, एक पोषण स्तर प्राप्त करने के लिए धन की कमी या संसाधनों तक पहुंच नहीं होती है, तो उसको कहते हैं। इसे आमतौर पर निर्धनता की सीमा या निर्धनता रेखा के आधार पर पूर्ण या सापेक्ष निर्धनता के रूप में मान मापा जाता है। तो इसे आमतौर पर कैसे आप इसे आमतौर पर निर्धनता की सीमा, मतलब एक निर्धनता की सीमा होती है, निर्धनता रेखा होती है के आधार पर पूर्ण या सापेक्ष निर्धनता, देखिए पूर्ण या सापेक्ष निर्धनता के रूप में मापा जाता है। इस सीमा रेखा के नीचे आने वाले लोगों को गरीब या निर्धन मा, माना जाता है। एक रेखा होती है, इसके नीचे आने वालों को बोलते हैं कि ये लोग गरीब या निर्धन है। निरपेक्ष या पूर्ण निर्धनता या चरम निर्धनता से स्वच्छ पेयजल, भोजन, स्वच्छता जैसी जीवन की बुनियादी आवश्यकताओं को सुरक्षित करने के लिए पर्याप्त संसाधनों की कमी का पता चलता है। निरपेक्ष या पूर्ण निर्धनता या चरम निर्धनता से मतलब होता है कि उनके पास ना पीने का साफ पानी है, ना भोजन है, ना स्वच्छता जैसी बुनियादी आवश्यकताएं भी उनके पास नहीं है। ठीक है, इन इनकी उनके पास इन संसाधनों की कमी है तो उसे निरपेक्ष पूर्ण निर्धनता या चरम निर्धनता कहते हैं। उदाहरण के लिए विश्व बैंक उन व्यक्ति को अत्यंत निर्धन मानता है जो कि क्रय शक्ति समता पीपीपी के आधार पर प्रतिदिन 1.9 डॉलर से कम कमाता है। ठीक है, तो ये डेफिनेशन याद रखिए कि वर्ल्ड बैंक उन व्यक्ति को अत्यंत निर्धन मानता है जो क्रय शक्ति समता के आधार पर प्रतिदिन 1.9 डॉलर से एक दशमलव नौ डॉलर से कम कमाता है। सापेक्ष निर्धनता किसी व्यक्ति या परिवार की निम्न आय और संसाधन की स्थिति को दर्शाती है। उनकी यह स्थिति जिस समाज में वे रहते हैं उस समाज में पर्याप्त और सामाजिक रूप से स्वीकार माने जाने वाली स्थिति की तुलना में निम्न होती है। देखिए, निरपेक्ष निर्धनता तो मतलब कि उनके पास बुनियादी आवश्यकताएं भी नहीं है। सापेक्ष निर्धनता मतलब आप देखिए अमेरिका में क्या है कि कार ना होना, कार सबके पास होती है, कार ना होना मतलब एक गरीब इंसान है। ठीक है, मैं एक बात बता रही हूँ, तो मतलब गरीब वहाँ भी होते हैं। तो आप जिस समाज में रह रहे हैं उस समाज में जो है लोगों के पास चीज़ें, आप अगर आप उसके सापेक्ष आप के पास कमी है तो वो सापेक्ष निर्धनता कहलाएगी। तो किसी व्यक्ति या समाज की निम्न आय और संसाधन की स्थिति को दर्शाती है, ठीक है, निम्न आय को दर्शाती है। उसकी आय तो है लेकिन निम्न है। उनकी यह स्थिति जिस समाज में रहते हैं उस समाज में पर्याप्त और सामाजिक रूप से स्वीकार माने जाने वाली स्थिति की तुलना में निम्न होती है, ठीक है। मानते हैं कि यहाँ पे सबकी आय सौ रुपये होगी, लेकिन एक की है सत्तर रुपये या फिर पचास रुपये, तो फिर वो सापेक्ष निर्धनता कहलाएगी। हालांकि निर्धनता के कई स्वरूप हैं जो समय और स्थान के साथ बदलते हैं। सबसे बड़ी बात है कि इसकी डेफिनेशन के लिए विवाद रहते हैं, किसको निर्धनता माने, है ना, कि जिसके पास खाने को नहीं है या जिसके पास स्वास्थ्य की सब नहीं है या जिसके पास शिक्षा नहीं है, ठीक है, खाने को तो है, मतलब बहुत सारी चीज़ों पर विवाद होता है कि किस चीज़ को हम निर्धनता मांगे माने। तो निर्धनता के कई स्वरूप हैं जो समय और स्थान के साथ बदलते हैं। इस कारण निर्धनता मापने की विभिन्न विधियाँ अपनानी पड़ती हैं, जैसे निर्धनता अनुमान के दृष्टिकोण, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या देखा था, पहले ये देख लेते हैं। व्यापक भिन्नता प्रतिशत में भारत में चरम गरीबी की दर विश्व बैंक के अध्ययन के अनुसार देखते हैं। भारत में चरम गरीबी की दर यदि खाद्य अंतरण को भी गणना में शामिल कर लिया जाए, आईएमएफ की दस्तावेज 2011 में आप देख सकते हैं बाईस दशमलव पाँच, ठीक है। फिर एक सेकेंड, देखिए जो लाइन है बनी हुई है टेढ़ी, वो भारत में चरम गरीबी की दर है विश्व बैंक के अध्ययन के अनुसार, और जो पॉइंट पॉइंट बने हुए हैं वो भारत में चरम गरीबी की दर यदि खाद्य अंतरण को भी गणना में शामिल कर लिया जाए आईएमएफ के अनुसार, तो 2011 में वर्ल्ड बैंक के अनुसार 22.5 थी, आईएमएफ के अनुसार 10.8 थी। 2019 में देखें तो वर्ल्ड बैंक के अनुसार ten point two, ten point two थी और आईएमएफ के अनुसार 1.3 थी, ठीक है। अब ये देख लिया हमने, तो अब ये देखते हैं निर्धनता अनुमान के दृष्टिकोण, बेहतर स्थिति वाला दृष्टिकोण, वेल बीइंग अप्रोच। एरिक एलार्ड द्वारा दिए गए इस दृष्टिकोण में तीन आयाम शामिल हैं: संसाधन पास होना हैविंग, सामाजिक स्वीकार्यता होना लविंग, और आध्यात्मिक भावनात्मक संतुष्टि होना बीइंग, ठीक है। ये निर्धनता अनुमान के दृष्टिकोण है जो हम पढ़ रहे हैं, बेहतर स्थिति वाला दृष्टिकोण है जो हमें एरिक अलार्ड द्वारा दिया गया है। इसके तीन आयाम हैं, ठीक है। संसाधन होना, सामाजिक स्वीकारता होना, इंसान के पास के संसाधन होने चाहिए बोल रहे हैं, सामाजिक स्वीकारता होनी चाहिए, आध्यात्मिक भावनात्मक उस पर संतुष्टि होना चाहिए, ठीक है, हैविंग, लविंग और बीइंग होना चाहिए। क्षमता वाला दृष्टिकोण होता है कैपेबिलिटीज़ दृष्टिकोण, ठीक है। निर्धनता अनुमान के जो दृष्टिकोण है वो बता रहे हैं। आय और भोग दृष्टिकोण के विकल्प के रूप में अमर्त्य सेन द्वारा प्रतिपादित इस दृष्टिकोण के आधार पर OECD ने बहुआयामी क्षमता फ्रेमवर्क तैयार किया। इसमें निम्नलिखित पांच क्षमताओं को शामिल किया।
देखिए, आय और उपभोग दृष्टिकोण के विकल्प के रूप में, जिसमें आय और उपभोग देखेंगे, अमर्त्य सेन द्वारा प्रतिपादित इस दृष्टिकोण के आधार पर किसने प्रतिपादित किया? अमर्त्य सेन ने। OECD ने बहुआयामी क्षमता फ्रेमवर्क तैयार किया। ठीक है, इसमें पांच क्षमताओं को शामिल किया। क्या है? आर्थिक क्षमताएं क्या है, मानवीय क्षमताएं क्या है, राजनीतिक क्षमताएं क्या है, सामाजिक सांस्कृतिक क्षमताएं क्या है, सुरक्षा संबंधी क्षमताएं क्या है। फिर है एक बहुआयामी निर्धनता सूचकांक, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स आता है। इसकी शुरुआत 2010 में हुई थी इस इंडेक्स की। इसे यूएनडीपी, अभी हमने आगे भी देखा, इसे यूएनडीपी और Oxford poverty of human development initiative, ठीक है, यूएनडीपी एंड ओपीएचआई जो है हमारा, उसके द्वारा निम्नलिखित तीन आयामों और दस संकेतकों के आधार पर घरेलू स्तर की गरीबी को मापने और उनकी व्याख्या के लिए प्रतिपादित किया गया है। ठीक है, तीन आयाम और दस संकेतकों के आधार पर मापते हैं। क्या है? शिक्षा, स्वास्थ्य और जीवन स्तर। शिक्षा मतलब स्कूली शिक्षा, स्कूल की उपस्थिति के वर्ष। स्वास्थ्य में देखते हैं बाल मृत्यु दर और पोषण, जीवन स्तर, बिजली, पेयजल, स्वच्छता, आवास, रसोई, ईंधन और संपत्ति। ठीक है, भारत में गरीबी के आकलन। अब भारत में कैसे इसका आकलन करते हैं? तो देखिए, तेंदुलकर समिति बनी थी 2009 में। तें तेंदुलकर समिति ने N S N S S O के आंकड़ों के आधार पर गरीबी का निर्धारण किया था। इसके लिए समिति ने मासिक प्रति उपभोग व्यय, monthly per capita consumption expenditure के आधार पर गरीबी का निर्धारण किया था। तो तेंदुलकर समिति ने जो एन एस एस ओ के आंकड़ों के आधार पर गरीबी का निर्धारण किया था। ठीक है, इसने क्या निष्कर्ष निकाला था तेंदुलकर समिति ने? 2011-12 में कुल आबादी का इक्कीस पॉइंट नौ परसेंट गरीबी रेखा से नीचे था। ठीक है, तो इसने कहा था कि 21.9 परसेंट गरीबी रेखा के नीचे था कुल आबादी का। फिर बनी थी रंगराजन समिति। ठीक है, तेंदुलकर समिति बनी थी 2009 में, फिर बनी थी रंगराजन समिति 2014 में। समिति द्वारा प्रस्तुत गरीबी रेखा का अनुमान centre for monitoring Indian economic C M I द्वारा परिवारों हाउस होल्ड के एक स्वतंत्र बृहद सर्वेक्षण पर आधारित था। ठीक है, तो जो रंगराजन समिति थी, तो रंगराजन समिति जो थी उसका गरीबी रेखा का अनुमान centre for monitoring Indian economy द्वारा परिवारों के एक स्वतंत्र बृहद सर्वेक्षण पर आधारित था। ठीक है, इसने बताया कि दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार ग्यारह बारह में कुल आबादी का 29.5 परसेंट हिस्सा गरीबी रेखा से नीचे नीचे है। तो इसने बताया कि ज़्यादा आबादी का हिस्सा गरीबी रेखा से नीचे था। ठीक है, तेंदुलकर समिति के उससे। नीति आयोग का राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक आधार रेखा report, NITI Aayog national multi dimensional poverty index baseline report जो थी पद्धति, इसे यूएनडीपी और Oxford poverty of human development initiative के सहयोग से नीति आयोग द्वारा तैयार किया गया। ये बारह मापदंडों एमपीआई के दस संकेतक तथा स्वास्थ्य और जीवन स्तर के तहत दो नए संकेतक इसमें जो थे प्रसव पूर्व देखभाल और बैंक खाता पर आधारित था, जो अभी हमने ये वाला पढ़ा था, आपने देखा यहाँ पर, ठीक है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, ठीक है, ये वाला इसमें दस संकेतक और दो नए थे, प्रसव पूर्व देखभाल और बैंक खाता। भारत की ने बताया पच्चीस point twenty five point zero one percent आबादी भयामी रूप से गरीब है, ठीक है। गरीबी के आकलन के लिए अन्य समितियां बनी, अलग समिति नाम याद रखिए 1979 में, और लकड़ लकड़ावाला समिति बनी 1993 में। भारत के लिए असमानता को मापने वाले अन्य मापक जो थे, पॉवर्टी इन शेयर प्रॉस्पेरिटी 2022 करेक्टिंग कोर्स, ठीक है, ये गरीबी और साझा समृद्धि संबंधी वैश्विक अनुमानों और रुझानों पर विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक द्वारा दो वर्ष में एक बार जारी किए जाने वाली रिपोर्ट है, ठीक है। तो ये जो पॉवर्टी एंड शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी 2022 करेक्टिंग कोर्स है, ये गरीबी और साझा समृद्धि वाली वैश्विक अनुमानों और रुझानों पर वर्ल्ड बैंक द्वारा दो वर्ष में एक बार जारी की जाने वाली रिपोर्ट है। इसके तहत प्रति व्यक्ति प्रतिदिन चरम गरीबी रेखा की सीमा को 1.9 अमेरिकी डॉलर को बढ़ाकर 2.15 मतलब दो दशमलव पंद्रह अमेरिकी डॉलर कर दिया गया, ठीक है। यह गणना 2017 की क्रय शक्ति क्षमता के आधार पर की जाती है, ठीक है। इसमें बढ़ा दिया गया। गरीबी रेखा, इसमें प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 6.85 अमेरिकी डॉलर से कम पर जीवन यापन करने वाली आबादी शामिल है। तो परचेजिंग पावर पैरिटी पीपीपी मतलब, ठीक है, तो इसमें जो चरम वाली थी उसको भी बढ़ा दिया गया और गरीबी रेखा का भी बढ़ा दिया गया। और दूसरा, असमानता घटाने के लिए प्रतिबद्धता सूचकांक commitment to reducing inequality CRI index, ठीक है, भारत असमानता घटाने के लिए प्रतिबद्धता सूचकांक के 123वें स्थान पर है, ठीक है, तो 123वें स्थान पर है। भारत की पिछली रैंकिंग की तुलना में इस वर्ष छः स्थानों का सुधार हुआ है, छः स्थानों का सुधार हुआ है इसमें। वर्ष 2022 का क्राई सूचकांक एक सौ इकसठ देशों में कोविड नाइन्टीन महामारी के पहले दो वर्षों के दौरान असमानता से निपटने के लिए उनकी सरकारी नीतियों और कार्यों का आकलन करता है। इस सूचकांक को Oxfam international and development finance ने तैयार किया था, ठीक है। तो किसने बनाया था? Oxfam international and development finance ने। ये क्या है? कोविड नाइन्टीन के पहले दो वर्षों के दौरान असमानता से निपटने निपटने के लिए उनकी सरकारी नीतियों और कार्यों का आकलन करता है। तो देखिए इसमें कितना अच्छा आपको पुरानी बातें भी पता चल गई कि गरीबी पे कौन सी समिति थी, कौन से इंडेक्स है, काफ़ी आपको पुरानी नॉलेज भी इसके बारे में मिल गई, ठीक है। आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। पसंद आ रहा है तो बताइए, हम इसको फिर कंटिन्यू करेंगे। जस्ट बिकॉज कि ज़्यादा व्यूज़ नहीं रहते इसलिए मेरे को मोटिवेशन नहीं मिलता है। अगर आप लोग देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट मैं इसको बनाती रहूँगी। Thank you.